हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में Class 6 Maths का जो चैप्टर 3 प्लेइंग विद नंबर्स का इंट्रोडक्शन आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो हमें प्लेइंग विद नंबर का इंट्रोडक्शन करने के लिए सबसे पहले हमें समझने की जरूरत है हमें इस चैप्टर के अंदर फैक्टर एंड मल्टीपल्स, कि फैक्टर्स और मल्टीपल्स क्या होते हैं। फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स, क्योंकि जो हमारी एक्सरसाइज है 3.1 उसके अंदर हमें फैक्टर्स और मल्टीपल्स निकालने के लिए बोला गया, ठीक है। तो जैसे हम कोई भी नंबर ले लेते हैं, जैसे कि मान लो मैंने एक नंबर ले लिया 12 और मुझे इसके फैक्टर्स निकालने के लिए बोला जाएगा तो मैं कैसे निकालूँगी। तो 12 का फैक्टर क्या होगा? 12 का फैक्टर होगा कि जो 12 जिस जिस टेबल में आता है वो सब हमारे 12 के फैक्टर होंगे। 12 हमारा 1 के टेबल में भी आता है, 12 हमारा 2 के टेबल में भी आता है, 12 3 के टेबल में भी आता है, 4 के टेबल में भी आता है, 6 के टेबल में भी आता है और 12 के टेबल में भी आता है। तो ये सारे 12 के फैक्टर्स हैं। 12 क्या है? 12 एक हमारा कॉम्पोजिट नंबर है, ठीक है। तो हम उसके फैक्टर्स ऐसे लिख सकते हैं। अगर हमें अब किसी, जैसे कि 12 हमारा कॉम्पोजिट है, अगर हमें किसी प्राइम नंबर के फैक्टर्स बनाने के लिए बोला जाए, जैसे कि प्राइम नंबर हमारा 3 है, ठीक है, 2 भी हमारा प्राइम नंबर है, 3 भी हमारा प्राइम नंबर है, तो अगर हमें 3 के फैक्टर्स बनाने के लिए बोला जाए तो हम क्या लिखेंगे? 3 तो सिर्फ 1 के टेबल में आता है और एक अपने टेबल में आता है। तो जो प्राइम नंबर्स होते हैं उसके सिर्फ 2 ही फैक्टर्स बन सकते हैं। जैसे कि हम 23 का फैक्टर बनाने के लिए बोला जाए तो हम क्या लिखेंगे? 1 और 23, क्योंकि 23 और किसी टेबल में नहीं आता। 1 के टेबल में तो सभी नंबर्स आते हैं, और जो अपना टेबल है, जैसे 3 अपने टेबल में आता है, 23 अपने टेबल में आता है, तो दो फैक्टर तो प्राइम नंबर्स के बन सकते हैं। लेकिन जो हमारे कॉम्पोजिट नंबर होते हैं जैसे कि 4, 6, 8, तो ये इन सबसे क्या है हमारे ज्यादा फैक्टर्स बन जाते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे मान लो मैं यहाँ पे 8 का फैक्टर बनाती हूँ तो 8 का फैक्टर क्या बनेगा? 1, 1 तो सबके में आएगा, उसके बाद 2 के टेबल में आता है 8, 4 के टेबल में आता है और 8 अपने टेबल में आता है, ठीक है। तो ये हमारे 8 के फैक्टर्स हो गए, क्योंकि 8 क्या हमारा एक कॉम्पोजिट नंबर है। अब हमें 8 का मान लो अभी तक हमने फैक्टर्स समझ लिए क्या होते हैं, अगर हमें 8 का मल्टीपल लिखने के लिए बोला जाता है तो हम कैसे लिखेंगे? अभी हमने सारे फैक्टर्स निकाले, अब हम जो है यहाँ पे कर रहे हैं मल्टीपल। अब हमें मल्टीपल निकालने के लिए बोला जाता है तो हम क्या करेंगे? 8 का मल्टीपल निकालना है तो 8 का मल्टीपल क्या होगा? मल्टीपल्स वो होते हैं जो ये इनका जो टेबल होता है, जैसे कि मान लो आपको 2 का मल्टीपल निकालने के लिए बोला जाए, 3 का, 4 का, तो जो इनका टेबल होता है वही इसके मल्टीपल है। जैसे कि एट, एट वन ज़ा एट, ये इसका पहला मल्टीपल है 8 का, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ये इसका दूसरा मल्टीपल है, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ये इसका तीसरा मल्टीपल है। तो जो इसके जो टेबल आते हैं वही जो है इसके मल्टीपल्स होते हैं। उसके बाद थर्टी फोर, एट फोर ज़ा थर्टी फोर, सॉरी थर्टी टू, ये थर्टी टू भी क्या है इसका 8 का मल्टीपल है। तो ये सब क्या है इसके मल्टीपल है। फिर एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, ये सब इसके जो हैं वो मल्टीपल्स हैं, ठीक है। तो मल्टीपल हम इस तरीके से लिखते हैं। अगर हमें टू का मल्टीपल लिखने के लिए बोला जाएगा टू फोर सिक्स एट अगर हमें ट्वेल्व का मल्टीपल लिखने के लिए बोला जाएगा तो हम क्या लिखेंगे? ट्वेल्व ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स फोर्टी एट ये सब जो है इसके आगे आगे मल्टीपल्स आते जाएँगे, ठीक है? तो इस तरीके से जो है ना हम फैक्टर्स और मल्टीपल्स जो है वो करते हैं। तो हमें फैक्टर्स और मल्टीपल्स निकालना आना चाहिए, तभी जो हम एक्सरसाइज 3.1 कर सकते हैं और आगे की एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम टॉपिक लेते हैं इसके अंदर। प्राइम और कॉम्पोजिट नंबर। जैसे कि अभी आपको मैंने जब फैक्टर्स फैक्टर्स जब हम निकाल रहे थे तब भी मैंने आपको ये बात बोली थी कि जो कॉम्पोजिट नंबर, जैसे कि प्राइम, देखो पहले मैं आपको प्राइम नंबर बताती हूँ। प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके हम, जिनके फैक्टर्स दो से ज़्यादा नहीं बन पाते। जो सिर्फ़ अपने टेबल में आते हैं वो नंबर, और जो वन के टेबल में आते हैं सिर्फ़ वो नंबर प्राइम नंबर होते हैं। जैसे कि टू, थ्री, फाइव, सेवन, उसके बाद इलेवन, थर्टीन, इस टाइप के जो नंबर्स होते हैं ये इनके फैक्टर्स नहीं बनते, इसलिए क्या है, प्राइम नंबर्स हैं। और जो कॉम्पोजिट नंबर होते हैं उनके फैक्टर्स हमारे दो से ज़्यादा फैक्टर्स बनते हैं, इसलिए हम उनको कॉम्पोजिट नंबर्स कहते हैं इस टाइप से, ठीक है। टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, ये नंबर अब कितना भी बड़ा हो सकता है, जिसके फैक्टर्स हम बना सकते हैं वो हमारे कॉम्पोजिट नंबर्स हैं, ठीक है। उसके बाद हम आगे देखते हैं इवन और ऑड। अब हम देखते हैं कि इवन और ऑड नंबर्स कौन से होते हैं। ये भी हमें समझना जरूरी है क्योंकि इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन जो है हमारी एक्सरसाइज में है। अब जो इवन नंबर्स होते हैं, इवन नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जो हमारे टू से डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। सभी जो भी नंबर टू से अगर डिवाइड हो रहा है तो वो हमारा इवन नंबर में आएगा। जैसे टू, टू टू से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फोर टू से डिवाइड हो जाता है, सिक्स है, एट है, टेन है, ट्वेल्व है, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty two, twenty four, twenty six, ये सभी नंबर जो हैं, जो जो नंबर हमारा टू से डिवाइड होता जाएगा, चाहे वो कितना भी बड़ा नंबर हो, मान लो ये हमारा नंबर दे रखा है, अगर ये टू से डिवाइड हो रहा है तो ये नंबर जो है हमारा इवन नंबर में आ जाता है, ठीक है। उसके बाद ऑड नंबर वो और वो नंबर्स होते हैं जो हमारे टू से डिवाइड नहीं हो सकते, जैसे कि थ्री, थ्री हमारा टू से डिवाइड नहीं हो सकता, फाइव नहीं हो सकता, तो ये हमारा ऑड नंबर में आता है, फाइव, सेवन, नाइन और उसके बाद इलेवन, थर्टीन, ये सभी नंबर हमारे ऑड नंबर्स में आते हैं। सिंपल है, जो टू से डिवाइड हो जाएँगे वो इवन नंबर्स और जो टू से डिवाइड नहीं होंगे वो हमारे ऑड नंबर्स में आएँगे। अब हम आगे देखते हैं। अब हम इसमें पढ़ेंगे कॉमन फैक्टर्स और कॉमन मल्टीपल्स क्या होते हैं। जैसे कि अब हमें यहाँ पे एक फोर का फैक्टर निकालने के लिए बोला गया है, ठीक है। इसके साथ हमें एक सिक्स का फैक्टर निकालने के लिए भी बोला गया। तो पहले हम फोर और सिक्स के दोनों के फैक्टर्स देख लेंगे। फोर का फैक्टर क्या है, वन, टू और फोर, और सिक्स का फैक्टर क्या है, वन, टू थ्री और सिक्स। अब इन दोनों में कॉमन क्या है? अब इन दोनों के अंदर जो है वो वन भी कॉमन है, इनके अंदर टू भी कॉमन है। तो जो इसके कॉमन फैक्टर है वो क्या हो गया? इसका जो कॉमन फैक्टर है वो हो जाएगा हमारा वन और टू। इसी तरीके से अगर हमें फोर का और एटीन का कॉमन फैक्टर निकालने के लिए बोला जाए, या इसकी जगह हम ट्वेल्व और एटीन का देखें कॉमन फैक्टर, तो पहले हम ट्वेल्व के फैक्टर्स लिख लेंगे। ट्वेल्व के फैक्टर्स क्या है? One, two, three, four, six और ट्वेल्व। इसी तरीके से eighteen, one, two, three, six और एटीन। अब इसमें से देखो कॉमन क्या है, वन दोनों में कॉमन है, टू भी कॉमन है, थ्री भी कॉमन है और सिक्स भी कॉमन है। तो जो चीज कॉमन है उसको हम लिखेंगे वन, टू, थ्री और सिक्स, ये जो इसके कॉमन फैक्टर है। ठीक है, ये हमारे कॉमन फैक्टर में। ऐसे हमारे जो मल्टीपल्स हैं ये भी हमारे कॉमन में आ जाते हैं। जैसे कि हमें मल्टीपल लिखने के लिए बोला जाता है और हम लिखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो है मैं लिख लेती हूँ मल्टीपल सिक्स का और यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ एट का। तो सिक्स का मल्टीपल क्या है, सिक्स टू जा ट्वेल्व, एटीन, सिक्स वन जा सिक्स। अच्छा सिक्स भी जो हमारे मल्टीपल में आ जाएगा, पहला सिक्स, सिक्स हमारा पहला मल्टीपल है, ट्वेल्व हमारा दूसरा और एटीन हमारा थर्ड मल्टीपल है। फिर उसके बाद ट्वेंटी फोर। ऐसे आप आगे भी बहुत सारे लिख सकते हो। देखो मल्टीपल्स का कोई एंड नहीं, आप आगे जितने मर्जी चाहो लिख सकते हो। अब एट का है हमारा सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा, अगर हम इसको आगे लिखे तो थर्टी भी आ जाएगा, फिर थर्टी सिक्स आ जाएगा, ऐसे इसको आगे हम लिखे थर्टी टू आ जाएगा। तो ऐसे इसमें से अभी जो फिलहाल हमें सामने दिख रहा है सिर्फ एक ही कॉमन दिख रहा है ट्वेंटी फोर। हो सकता है अगर हम आगे लिखें तो इसके आगे भी कॉमन मल्टीपल और भी निकल आएंगे, लेकिन अभी हमने इसमें से कॉमन मल्टीपल क्या नहीं, कॉमन वही होता है जो दोनों के अंदर हो, तो वो हमारा कॉमन आ जाता है। तो यहाँ पे हमने कॉमन फैक्टर्स और मल्टीपल्स कर लिए। अब हम इसमें करते हैं आगे डिविजिबिलिटी। डिविजिबिलिटी हम जो है इसमें कैसे चेक करते हैं, तो सबसे पहले हम टू, टू की डिविजिबिलिटी, थ्री की, फोर, सिक्स, एट, टेन, इलेवन और ट्वेल्व, ये डिविजिबिलिटीज जो है हमें दे रखी हैं। हमने ये सब देख रहे हैं कि जो नंबर हमारे सामने आ रहा है उसको हम देख के ही बता पाए कि ये नंबर टू से डिवाइड हो जाएगा, ये नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा, ये नंबर टेन से डिवाइड हो जाएगा, तो उसको हम डिविजिबिलिटी कहते हैं। मान लो मैं यहाँ पे एक नंबर लिखती हूँ, ठीक है, तो हम इसको देख के बता सकते हैं कि ये टू से डिवाइड होगा या नहीं। ये चीज को हम चेक करना, इस चीज को हम सीखेंगे कैसे हम देख के बता सकते हैं कि कौन सा नंबर किससे डिवाइड हो सकता है। तो इसके कुछ रूल्स हैं जिसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले जो हम डिविजिबिलिटी सीखेंगे वो हम सीखेंगे टू की और एट की, इन दोनों की पहले हम सीखेंगे डिविजिबिलिटी। अच्छा, इसमें फाइव भी आएगा जो मैंने फाइव नहीं लिखा। सबसे पहले हम सीखते हैं टू की, फाइव की और टेन की, ठीक है, टू, फाइव और टेन। देखो अब टू की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हमें क्या देखना है, कि वंस की प्लेस पे अगर हमारा वंस की प्लेस पे zero two four six eight आ रहा है, हमें एक नंबर दे रखा है, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये नंबर लिखा हुआ है सिक्स थ्री टू फोर। अब इसके देखो वंस की प्लेस पे क्या आ रहा है, फोर आ रहा है। अगर वंस की प्लेस पे हमारा जीरो टू फोर सिक्स या एट आ रहा है तो वो पूरा नंबर हमारा टू से डिवाइड हो सकता है। तो देखो यहाँ पे ये हमें सिर्फ यही ध्यान रखना है, जीरो टू फोर सिक्स और एट, टू की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए। एक नंबर मैं और लिख लेती हूँ। अब इसके पीछे जो है हमारा वंस की प्लेस पे जीरो आ रहा है तो हम इसको देख के ही बता सकते हैं पूरा नंबर जो हमारा टू से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं एक नंबर और लिखती हूँ, मान लो ये मैंने ये नंबर लिखा, अब इसके वंस की प्लेस पे क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, तो इट मीन्स ये नंबर जो हमारा टू से डिवाइड नहीं हो सकता, हमारा टू की डिविजिबल नहीं है। ये तो हमारा हो गया टू की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए, वंस की प्लेस पे जीरो टू फोर सिक्स या एट होना चाहिए। फाइव की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, वंस की प्लेस पे क्या होना चाहिए, या तो जीरो या फिर फाइव। अगर वंस की प्लेस पे जीरो या फाइव है तो वो हमारा फाइव का डिविजिबल नंबर हो जाएगा। अगर मैं ये नंबर लिखती हूँ यहाँ पर तो ये पूरा नंबर फाइव से डिवाइड हो सकता है क्योंकि वंस की प्लेस पे फाइव दे रखा है। ठीक है, अगर इसकी जगह पे जीरो दे रखा होगा तब भी। अब जीरो वाला जो है वो हमारा यहाँ पे भी है और फाइव की डिविजिबिलिटी में भी है, तो जिसकी वंस की प्लेस पे जीरो दे रखा होगा वो टू का डिविजिबल भी होगा और फाइव का भी। इसी तरीके से जब हम टेन की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं तो उसकी और भी सिंपल है, सिर्फ वंस की प्लेस पे एक ही नंबर होना चाहिए और वो है जीरो। अगर वंस की प्लेस पे जीरो है तो वो पूरा नंबर जो है टेन से डिवाइड हो जाएगा। ये नंबर मैंने लिख लिया, जीरो देखा आपने तो आपको पता चल जाएगा कि टेन से डिवाइड हो सकता है। अब जीरो वाले थ्री हो गए, जीरो वाला टेन से भी डिवाइड हो सकता है वंस की प्लेस पे, जीरो वाला वंस की प्लेस पे फाइव से भी डिवाइड हो सकता है और टू से भी हो सकता है। ठीक है, तीनों से हो सकता है। तो अभी तक हमने डिविजिबिलिटी कर ली टू की, फाइव की और टेन की। अब जो है हम डिविजिबिलिटी देखते हैं आगे फोर की और एट की। फोर की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हमें क्या देखना होता है, देखो अभी मान लो हमें यहाँ पे एक नंबर दे रखा है, मैंने यहाँ पे नंबर लिख लिया यहाँ पे four two one two. Four की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हमें पहले दो नंबर जो वंस और टेंस की प्लेस पे दे रखे होते हैं हमें वो देखने होते हैं। अगर वंस और टेंस की प्लेस पे जो नंबर दे रखा है, जैसे ये वंस और टेंस की प्लेस पे नंबर दे रखा है हमें ट्वेल्व, अगर ये ट्वेल्व फोर से डिवाइड हो रहा है तो ये पूरा नंबर भी फोर का डिविजिबल है। तो फोर की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए फर्स्ट टू नंबर हमें देखने पड़ते हैं। अब यहाँ पे मैं एक नंबर लिख लेती हूँ ये, ठीक है। अब देखो एटीन फोर से डिवाइड हो सकता है, हमें पहले दो नंबर्स देखने हैं ना, तो एटीन तो फोर से डिवाइड नहीं हो सकता, तो इट मीन्स ये पूरा नंबर भी फोर से डिवाइड नहीं हो सकता। ठीक है, एट की डिविजिबिलिटी भी चेक करने के लिए हमें ये देखना होता है, जैसे हम इसमें फर्स्ट टू डिजिट देखते हैं ना, एट की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हमें फर्स्ट थ्री डिजिट्स देखनी पड़ती हैं। अगर फर्स्ट थ्री डिजिट अगर एट से डिवाइड हो रही हैं तो वो पूरा नंबर जो है एट से डिवाइड हो जाएगा। जैसे कि मान लो मेरे को यहाँ मैं एक नंबर लिख लेती हूँ ठीक है, मैंने ये नंबर लिख लिया। अब मुझे ये तीनों नंबर को देखना है। ये थ्री नंबर जो पहली थ्री डिजिट्स जो हमें दे रखी है यहाँ पे, हम इसको यहाँ पे डिवाइड करके चेक कर सकते हैं कि ये थ्री से एट से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा, क्योंकि इतने बड़े डिजिट को तो आप नहीं देख के बता सकते ना एट से डिवाइड हो रहा है। तो आप इसको करके देख लो। अगर करने के बाद ये पूरा डिवाइड जा रहा हो रहा है तो ये पूरा नंबर भी एट से डिवाइड हो जाएगा। तो हम करके देख लेते हैं इसको। तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ठीक है। अब हम इसको माइनस कर लेंगे तो थर्टी में से हम सिक्स को माइनस करेंगे सेवन, ऊपर से हम उतारेंगे टू, ये बन जाएगा फाइव, फाइव में से फाइव माइनस करेंगे जीरो। अब यहाँ पे आ गया सेवेंटी टू। अब एट के टेबल में सेवेंटी टू तो आता है, किस पे आता है, एट नाइन जा सेवेंटी टू। तो ये हमारा जो है पूरा हो गया। देखो अब ये जो नंबर है हमारा एट से डिवाइड हो गया है फर्स्ट थ्री डिजिट, इसका मतलब ये पूरा नंबर हमारा एट से डिवाइड हो जाएगा। अब मान लो ये नंबर दे रखा होता ये, तो हमने फर्स्ट थ्री डिजिट जो डिवाइड करके देखनी थी एट से, तो हमें पता चल जाता है कि पूरा नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा। तो फोर की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए फर्स्ट टू डिजिट को हमें देखना पड़ता है, एट की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए फर्स्ट थ्री डिजिट को हमें चेक करना पड़ता है। अब हम डिविजिबिलिटी चेक करेंगे थ्री की, सिक्स की और उसके बाद इलेवन की। तो थ्री की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए सबसे पहले हम एक नंबर लिख लेते हैं। जैसे कि मान लो मैंने यहाँ नंबर लिख दिया ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन मैंने यहाँ पे एक नंबर लिख लिया। अब ट्वेंटी वन हमें कैसे पता चलेगा थ्री से डिवाइड होता है कि नहीं होता? ये तो वैसे हमें पता है कि थ्री के टेबल में आता है। हमें थ्री की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए जो भी हमें डिजिट दे रखी होगी, चाहे वो टू डिजिट दे रखी हो, थ्री, मान लो मैं इसके साथ आगे ये लिखती हूँ फोर ट्वेंटी वन लिख लेती हूँ, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इन तीनों को प्लस करना है। फोर और टू सिक्स और वन सेवन, सेवन क्या हमारा थ्री से डिवाइड हो सकता है? नहीं हो सकता। तो it means ये पूरा नंबर हमारा थ्री से डिवाइड नहीं हो सकता। कोई भी नंबर आपको दे रखा हो, जैसे मान लो अब आपको ये नंबर दे रखा है, ठीक है, तो इसको आप पहले प्लस कर लो, six three plus six plus eight, ठीक है, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन और एट ट्वेंटी थ्री। अब ट्वेंटी थ्री क्या हमारा थ्री से डिवाइड हो सकता है? नहीं हो सकता। It means ये पूरा नंबर हमारा थ्री से डिवाइड नहीं हो सकता। बस हमें थ्री की डिविजिबिलिटी में यही देखना होता है। इससे पहले हम इसके साथ थ्री के साथ नाइन की डिविजिबिलिटी देखते हैं, क्योंकि थ्री की और नाइन की जो डिविजिबिलिटी है वो सेम है। जिस तरीके से हम थ्री की डिविजिबिलिटी निकालने के लिए सबको प्लस करते हैं, ऐसे ही हम नाइन की डिविजिबिलिटी निकालने के लिए भी जो भी हमें नंबर दे रखा है उसको हम प्लस करते हैं, और प्लस करने के बाद जो आंसर आता है, अगर वो नाइन से डिवाइड हो रहा है तो वो नाइन का डिविजिबल है। जिस तरीके से हमने थ्री की डिविजिबिलिटी चेक करी उसी तरीके से हम नाइन की भी करते हैं, इसलिए हमारा दोनों का जो, जो प्रोसेस है वो सेम रहेगा। अब मैं यहाँ पे एक नंबर लिख लेती हूँ और इसको मैं प्लस करती हूँ, जैसे two plus three plus four plus six, ठीक है, सिक्स और फोर टेन, टेन और थ्री थर्टीन और टू फिफ्टीन, तो फिफ्टीन हमारा नाइन से डिवाइड हो सकता है? नहीं, तो it means ये पूरा नंबर हमारा नाइन से डिवाइड नहीं हो सकता। थ्री की और नाइन की डिविजिबिलिटी सेम तरीके से चेक होती है। और सिक्स की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी हमें नंबर दे रखा है, जैसे हमारे पास मान लो यही नंबर दे रखा है, सिक्स की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हमें देखना पड़ता है कि ये नंबर जो है हमारा अगर टू से और थ्री से दोनों से ही डिवाइड हो रहा है ये नंबर, तो ये हमारा सिक्स का डिविजिबल है। अगर ये टू से हो रहा है और थ्री से नहीं हो रहा तो ये हमारा सिक्स का डिविजिबल नहीं है। अगर टू से नहीं हो रहा और थ्री से हो रहा है डिवाइड तो भी हमारा सिक्स का डिविजिबल नहीं है। दोनों से डिवाइड जो है, दोनों का जो है इसका डिविजिबल होना चाहिए। मतलब कैसे, तो हमें जो हमें अभी जैसे मैंने आपको सिखाया था कि टू की डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते हैं कि वंस की प्लेस पे जीरो, टू, फोर, सिक्स या एट होना चाहिए। आप देख के बता सकते हो कि इसकी जो वंस की प्लेस पे फोर है तो इसका मतलब ये पूरा जो नंबर है वो टू का डिविजिबल है। टू का डिविजिबल हमें ये तो पता चल गया। अब ये थ्री का डिविजिबल है या नहीं, उसके लिए क्या करते थे हम, इन नंबर्स को प्लस करते थे। फोर और थ्री सेवन, सेवन और टू नाइन और नाइन और फोर थर्टीन। अब ये नंबर थर्टीन थ्री से डिवाइड नहीं हो सकता, इसका मतलब ये नंबर टू से तो डिवाइड हो रहा है पर थ्री से नहीं हो रहा, इसलिए ये सिक्स का डिविजिबल भी नहीं है। ठीक है, तो सिक्स की डिविजिबिलिटी ऐसे ही चेक करते हैं। कोई भी नंबर जो हमारे सामने दे रखा है अगर वो टू और थ्री दोनों से डिवाइड हो सकता है तो वो सिक्स से भी डिवाइड हो सकता है। अब हम देखते हैं कि हमारा जो इलेवन की डिविजिबिलिटी है वो हम कैसे चेक करते हैं। हम यहाँ पे कोई भी एक नंबर ले लेते हैं, जैसे कि six four three two five. अब हमें जो इसके अंदर इवन और ऑड प्लेसेस, इवन और ऑड नंबर की बात नहीं मैं करूंगी, इवन और odd place, first place even का, फिर ये ऑड का, फिर ये इवन, एक एक नंबर छोड़ के फिर ऑड और फिर ये इवन। तो जितने भी इवन वाले हैं पहले हम उसको प्लस कर लेंगे और ऑड वाले हम नीचे प्लस करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे सिक्स और टू जो है एट है, यहाँ पे प्लस फाइव थर्टी, ऐसे फोर और टू सिक्स। अब जो नंबर हमारे पास दोनों के प्लस करने के बाद आएंगे, फिर हमने इनको माइनस करना है, थर्टीन माइनस सिक्स। ठीक है, अब थर्टीन में से हम सिक्स को माइनस करेंगे तो क्या आएगा हमारा सेवन। ठीक है, जब माइनस करने के बाद हमारे पास अगर जीरो आ रहा है या इलेवन आ रहा है या फिर ट्वेंटी टू आ रहा है, ऐसा कोई नंबर आता है अगर हमारे माइनस करने के बाद, लेकिन यहाँ तो सेवन आया है, अगर इनमें से तीनों में से कोई नंबर आता है तो वो हमारा इलेवन का डिविजिबल वो नंबर होता है। ठीक है, अब जैसे मैं यहाँ लिख देती हूँ एक number six one eight zero nine, ये हमारा इवन प्लेस है, ये ऑड, ये इवन, ये ऑड, ये इवन। ठीक है, तो इनको पहले हम इवन वालों को प्लस कर लेते हैं, फिर हम ऑड वालों को प्लस कर लेते हैं। इवन वालों को प्लस करेंगे इनको तो हमारा ऊपर आएगा ट्वेंटी थ्री और ऑड वाले को प्लस करेंगे तो आएगा वन। अब ट्वेंटी थ्री में से हमने वन को माइनस करना है तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी टू। अब ट्वेंटी टू आ गया जैसे आपको मैंने बताया था, जीरो, इलेवन या ट्वेंटी टू आएगा तो फिर वो हमारा इलेवन का डिविजिबल होगा। अब यहाँ पे ट्वेंटी टू आ गया तो इसका मतलब ये पूरा नंबर हमारा इलेवन का डिविजिबल है।
ठीक है, इस तरीके से हम डिविजिबिलिटी को चेक करते हैं। अब हम आगे करते हैं। अब हम करेंगे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जिसको हम बोलते हैं एच सी एफ, और लोएस्ट कॉमन मल्टीपल जिसको हम बोलते हैं एल सी एम। ठीक है, तो पहले हम निकालते हैं एच सी एफ। तो एच सी एफ निकालने के लिए जैसे हमें मान लो यहाँ पे नंबर्स दे रखे हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी एट और थर्टी सिक्स, इसका हमने एच सी एफ निकालना। तो एच सी एफ निकालने के लिए हम तीनों को अलग अलग निकालेंगे, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट और थर्टी सिक्स। तो ट्वेंटी का एच सी एफ टू वन जा टू, जीरो, फिर टू फाइव जा टेन, फिर फाइव वन जा फाइव। ऐसी टू का टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फिर टू सेवन जा फोर्टीन, फिर सेवन वन जा सेवन। फिर इसको टू से करेंगे, टू वन जा टू, वन इधर चला जाएगा, ये सिक्सटीन बन जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू नाइन जा एटीन, फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री वन जा थ्री। ठीक है, अब इन सब की जो भी हमारी, अ, नम-, जो हमारे फैक्टर्स निकले हैं प्राइम फैक्टर्स, इसको हम लिख लेंगे। पहले ट्वेंटी का लिखेंगे two into two into five, फिर ट्वेंटी एट का लिखेंगे two into two into seven, फिर थर्टी सिक्स का लिखेंगे two into two into three into three. तो इन तीनों में देखो क्या कॉमन है, इन तीनों में ये टू कॉमन है और ये टू कॉमन है, तो जो कॉमन हमारा निकल आएगा उसको हम नीचे लिखेंगे। ठीक है, ये जो तीन है इसका टू आ जाएगा और जो थ्री ये, ये कॉमन है इसका भी टू। अब टू इंटू टू कितना हो जाएगा फोर, तो फोर जो है वो हमारा एच सी एफ निकल आया किसका, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट और थर्टी सिक्स का एच सी एफ आया हमारा फोर। इस तरीके से हम एच सी एफ निकालते हैं। जो भी हमें नंबर्स दे रखे होते हैं उसको हम अलग अलग जो है इस टाइप से एच सी एफ निकाल लेते हैं, फिर उसके अंदर से कॉमन निकाल के फिर हम उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब हम देखते हैं एल सी एम। अब हमें यहाँ पे एल सी एम निकालना है ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव और थर्टी का। ठीक है, लेकिन हम जो है इसको साथ में लिखेंगे, एल सी एम में हम इसको साथ में लिख सकते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव और थर्टी। तो इसको टू से करेंगे टेन, ट्वेंटी फाइव नहीं जाता टू से तो ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव उधर जाएगा। उसके बाद टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, उसके बाद फिर टू से करेंगे टू फाइव जा टेन, ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव उधर जाएगा फिफ्टीन। ठीक है, अब फाइव से फाइव वन जा फाइव, उसके बाद फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब फिर से ये एक बार फाइव से जाएगा, एक बार थ्री से, फाइव वन जा फाइव, थ्री का थ्री उतर जाएगा, उसके बाद एक बार थ्री से। अब जो ये हमारे प्राइम नंबर्स आए हैं इन सबको हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें हमें कुछ कॉमन निकालने की जरूरत नहीं है। इन सबको जो मल्टीप्लाई कर देंगे और मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा वो हमारा क्या होगा, एलसीएम। और इन सबको मल्टीप्लाई करके हमारा आंसर क्या आएगा, थ्री हंड्रेड। तो इसका जो एलसीएम निकला वो क्या निकला, थ्री हंड्रेड। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमने चैप्टर थ्री है उसके जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन थे उसके बेसिक हमने यहाँ पे कर लिए हैं। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.